Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपको अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम केमिस्ट्री के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों, तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न आपके सामने है कि NaCl crystal की संरचना होती है पिंड केंद्रित, फलक केंद्रित, चतुष्कोणीय या सरल घनाकार। तो NaCl crystal की जो संरचना होती है, उम्मीद करते हैं आप इसका आंसर दे दिए होंगे। तो इसका आंसर हो जा, हो जाता है फलक केंद्रित। जो ऑप्शन नंबर जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वयन संख्या कितनी होती है। In body centred cubic crystal structure coordinate number of atom is चार, आठ, नौ और बारह। तो यहाँ पे प्रश्न है कि घनाकार संरचना में पिंड केंद्रित परमाणु की समन्वयन संख्या कितनी होती है, तो यह आठ होती है, जो कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये आइए नेक्स्ट प्रश्न में देखते हैं कि मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी होती है। तो मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या कितनी होती है यहाँ पे बताना है कि कौन सा आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होता है सात दोस्तों, याद रखिएगा जो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर वही पूछता कि कुल क्रिस्टल की संख्या कितनी होती है तो वह चौदह होती है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मूल क्रिस्टल तंत्र की जो संख्या होती है वह सात ही होती है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है, तापक्रम घटाकर, तापक्रम बढ़ाकर, तापक्रम घटाकर और सतह क्षेत्र का फल घटाकर। तो यहाँ पे प्रश्न है कि भौतिक अधिशोषण की दर किसके द्वारा बढ़ता है। तो इस प्रश्न का भी आंसर अब तक आप दे दिए होंगे कमेंट बॉक्स में। तो यह फोर्थ का राइट आंसर हो जाएगा वह तापक्रम को घटाकर, यानी कि डिक्रीज इन टेम्परेचर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो ए है वह इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न भी डिस्कस कर लेते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि the value of velocity constant K of reaction of depend on, यानी कि वेग स्थिरांक के का मान निर्भर करता है प्रतिकारकों की सांद्रता पर, प्रतिका-, प्रतिफलों की सांद्रता पर या आयन पर, और डी है तापक्रम पर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि वेग स्थिरांक के का मान निर्भर करता है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वह ऑप्शन नंबर डी का साथ चला जाएगा, तापक्रम पर ही निर्भर करेगा, यानी कि टेम्परेचर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों हम थोड़ा पीडीएफ के बारे में थोड़ा सा बताना चाहते हैं। मान लीजिए आपका तैयारी अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं हुआ है तो आपके लिए बहुत ये ऑफर के साथ यहाँ पे पीडीएफ आ चुका है। तो मात्र आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में तीन सब्जेक्ट का सब्जेक्टिव क्वेश्चन दे दे दिया जाएगा, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन, जो कि पीडीएफ से ही आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाने जाएंगे दोस्तों। तो नंबर हम बता देना चाहते हैं सतहत्तर इकसठ जीरो और बीस सत्तर सात, यही हमारा पर्सनल नंबर और फ़ोन पे नंबर यही है दोस्तों। ठीक, सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात। अगर मान लीजिए आप दो सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो दो सब्जेक्ट फिजिक्स और केमिस्ट्री ओनली लेना चाहते हैं तो मात्र आपको अस्सी रुपया में हो जाएगा दोस्तों, यानी कि आपको पूर्णतः सभी जो क्वेश्चन है आपको व्हाट्सएप के जरिए भेज भेज दिया जाएगा दोस्तों। तो आप दो सब्जेक्ट लेना चाहते हो अस्सी रुपया, और मान लीजिए आप तीन सब्जेक्ट लेना चाहते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी, तो आपके लिए मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये ऑफर के रूप में आ चुका है। तो इसे आप जरूर ले, ले लीजिएगा। ले लेते हैं तो आप निश्चिंत होकर पढ़िएगा दोस्तों, ये पीडीएफ से ही सभी क्वेश्चन आने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए, इससे रिलेटेड एक दो तीन क्वेश्चन पूछा जाता है कि लोहा एक होता है, लोहा निकल कोबाल्ट ये कैसा होता है, अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, फेरोचुंबकीय पदार्थ और फेरोचुंबकीय पदार्थ। फेरोचुंबकीय है और एक है फेरी चुंबकीय, तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो लोहा जो होता है वह होता है फेरोचुंबकीय पदार्थ होता है। ठीक, जो ऑप्शन नंबर जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फेरोचुंबकीय होता है न कि फेरी चुंबकीय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी है, यानी कि फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है। और यहाँ पे पूछा गया है कि आर्हेनियस समीकरण क्या होता है, तो आर्हेनियस समीकरण इक्वेशन is क्या होता है, तो आर्हेनियस समीकरण के रूप में जो होता है वह होता है के बराबर होता है A E into minus E A upon R T होता है। जो ऑप्शन नंबर जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से नहीं जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये हम लोग आठवां नंबर प्रश्न का भी देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम ऑफ व्यू से, कि इनमें से कौन कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है, वाष्प दाब, क्वथनांक में उन्हें प्रसरण दाब, टीभांक में अवनमन। तो यहाँ पे पूछा है कोलिगेटिव प्रॉपर्टी इनमें से कौन सा हो, नहीं है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह आठ का ऑप्शन नंबर जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न भी कवर कर लेते हैं। और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि विद्युत अपघटन का उपयोग होता है विद्युत शोधन में, विद्युत लेपन में, और सी है ए और बी दोनों और डी है इनमें से कौन है। तो विद्युत अपघटन का जो उपयोग किया जाता है किया जाता है यह विद्युत शोधन और विद्युत लेपन दोनों में, यानी कि जो सी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगर चैनल से नए जुड़े तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और सेशन अच्छी लग रही हो तो जरूर ही लाइक कर, कर लीजिएगा। तो यहाँ पे प्रश्न देखिए कि जल में साबुन के कोलाइडी कण होते हैं, ऋणावेशित, अनावेशित, धनावेशित और ऋणावेशित और धनावेशित दोनों। तो जल में साबुन के जो कोलाइडी कण होते हैं, उम्मीद करते हैं आप इसका आंसर दे दिए होंगे ऋणावेशित, जो कि राइट आंसर हो जाएगा दस का ए।
ए ऑप्शन है जो कि राइट आंसर हो जाएगा। जल्दी से टाइप कर दीजिए कि हीलियम का संकेत क्या होता है। हीलियम का संकेत, ये जो हीलियम है ये 2019 में पूछ लिया गया था कि हीलियम का संकेत क्या होता है। तो जल्दी से टाइप कर दीजिए कि हीलियम का संकेत क्या हो जाएगा। और यहाँ पे दूध होता है, तेल में वसाई का डिस्पर्सन और जल में वसाई का डिस्पर्सन। तो दूध जो होता है दोस्तों यह जल में वसायों का डिस्पर्सन होता है। जो ई जो बी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को भी कवर कर लेते हैं। और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम ऑफ व्यू से कि सी एच जे I three का प्रतिरोधी पदा सॉरी सी एच आई थ्री का प्रतिरोधी प्रभाव क्या होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए बारह का। तो ये मुक्त आयोडीन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न में देखते हैं। और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है और जल्दी से टाइप कर दीजिए कि एल्डिहाइड को किस क्रियात्मक समूह के के द्वारा लिखा जाता है, कि एल्डिहाइड का क्रियात्मक समूह क्या होता है। एल्डिहाइड को बताना है एल्डिहाइड, क्योंकि ये भी प्रश्न उत्तर बार बार पूछा जाता है, एल्डिहाइड या कीटोन या कार्बोक्सिलिक एसिड। तो पहले आप एल्डिहाइड को बता दीजिए, बाद में आप कार्बोक्सिलिक एसिड का बताइएगा या अल्कोहल का। तो यहाँ पे निम्नलिखित में कौन एक सेकेंडरी एल्किल हैलाइड है। तो सेकेंडरी एल्किल हैलाइड यहाँ पे पूछा गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो, हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D isopropyl chloride. जो डी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा तेरह का डी। तो चलिए हम लोग चौदह नौ प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि सी एफ टू और सी एल टू का उपयोग होता है एक प्रतिरोधी के रूप में, कीटनाशी के रूप में, पीड़ाहारी के रूप में या प्रशीतक के रूप में। तो सी एफ टू और सी एल टू का जो उपयोग किया जाता है वह हो जाएगा प्रशीतक के रूप में, यानी कि एफ ऑप्शन में जो डी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है, सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न देखिए कि एल्किल हैलाइड को एल्कोहल में बदला जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो ये सब्सटीट्यूशन के द्वारा बदला जाता है, जो ऑप्शन नंबर जो डी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि ल्यूकास परीक्षण का उपयोग होता है एमिनो के विभेद में, ईथरों के विभेद में, एल्कोहलों के विभेद में और डी है एल्किल हैलाइडों के विभेद में। तो ल्यूकास परीक्षण जो होता है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा, वह ऑप्शन जो डी है एल्किल हैलाइडों के विभेद में किया जाता है। ऑप्शन जो डी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। मान लीजिए आपको पीडीएफ की जरूरत है सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात पर आप कॉल करके आप पीडीएफ की जानकारी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। यही हमारा फ़ोन पे नंबर भी है और व्हाट्सएप नंबर भी है। पीडीएफ जरूर ले लीजिएगा क्योंकि मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में ये आपको ऑफर दिया जा रहा है, यानी कि आप इस परिवार के अगर सदस्य बन गए हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये पीडीएफ है दोस्तों। वैसे तो हम लोग ऑब्जेक्टिव कवर कर ही रहे हैं, तो यहाँ पे इस सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को आप जरूर लेने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि सब्जेक्टिव क्वेश्चन ले लेते हैं तो आप निश्चिंत होकर दो मंथ आसानी से पढ़कर आप अच्छे रिजल्ट ला सकते हैं इन्हीं पीडीएफ के माध्यम से।
तो ज़रूर लेने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको तीन सब्जेक्ट दे दिया जाता है, जो कि यूट्यूब पर, पूरे यूट्यूब पर सबसे कम फीस यहीं का रखा गया है, जो आपके लिए रामबाण साबित हो सकते हैं दोस्तों, ठीक। और अगर दो सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो मात्र आपको अस्सी रुपये में मिल जाएगा दोस्तों, बिल्कुल ही आसानी से। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे देखिए कि फेहलिंग परीक्षण किसके लिए धनात्मक होगा, तो एसिटल्डिहाइड, एसीटोन, ईथर और एमीन। तो फेहलिंग परीक्षण किसके लिए धनात्मक होगा, तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर तो सत्रह का ऑप्शन में जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न में थोड़ा सा डाउट था तो दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्कोहलों के विभेद में, ठीक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों, यानी कि सोलह का जो राइट आंसर हो जाएगा वह एल्कोहलों के विभेद हो जाएगा। ऑप्शन जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हम लोग थोड़ा गलती से यहाँ पे एल्किल हैलाइड बता दिए थे, जो कि यहाँ पे गलत हो जाएगा एल्किल हैलाइड, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अल्कोहलों के विभेद में जो सी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सत्रह का ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा एसिटल्डिहाइड। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। और यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित में से किसमें एल्डोल संघनन नहीं होगा। एल्डोल संघनन यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा नहीं होगा, एसिटल्डिहाइड, प्रोपेनल्डिहाइड, बेंजिलल्डिहाइड और ट्राई ड्यूटेरो एसिटल्डिहाइड। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो अठारह का ऑप्शन नंबर जो सी है बेंजिलल्डिहाइड, इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसमें एल्डोल संघनन नहीं है, तो एल्डोल संघनन यह इसका ही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न देखिए जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या होता है। तो कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या होता है, तो यह होता है C X H two O और इंटू में वाई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो ए है वह इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कल आने वाला है वी वी आई दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण ये वो वीडियो होगी जो बार बार वही क्वेश्चंस को दोहराया जाता है बोर्ड एग्जाम में। तो कल होगी वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, तो आप चैनल को अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं कि ग्लूकोज की वलय संरचना में कायरल कार्बन परमाणुओं की संख्या कितनी होती है, तो दो, तीन, चार और यहाँ पे है पाँच। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए, बीस का, ये होता है चार, यानी कि जो सी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बताइए कि अल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है, अल्कोहल का, तो अल्कोहल का बताइए कि अल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है। और यहाँ पे देखिए कि किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है, P block of elements, S block of D block और या ए ब्लॉक। तो यहाँ पे किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है, तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस का, वह हो जाएगा सी, यानी कि डी ब्लॉक ऑफ एलिमेंट्स को कहा जाता है। डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि जो सी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा और ऑप्शन नंबर जो सी है सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए कि सोडियम आवर्त सारणी में किस ग्रुप में का सदस्य होता है? यानी कि सोडियम जो होता है आवर्त सारणी के किस ग्रुप का सदस्य होता है? Group first A, group second A, group fourth A और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, ग्रुप फर्स्ट ए का राइट आंसर हो जाएगा बाईस का ए। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे है एक्स ई ए फोर का आकार कैसा होता है? चतुष्फलकीय, स्क्वायर, प्लेनर, पिरामिडल या लीनियर। तो एक्स ई ए फोर का जो आकार होता है वह स्क्वायर प्लेनर होता है और इसे ये तो इंग्लिश में लिखा गया है स्क्वायर प्लेनर, तो इसका अगर हिंदी में लिखता तो यह वर्ग तलीय होता है, ठीक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। पीडीएफ ले लेते हैं तो आपको आप निश्चिंत होकर पीडीएफ से पढ़ सकते हैं दोस्तों, आसानी से आप तैयारी कर सकते हैं लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चंस को। दोस्तों आपको एक बार और हम बता देना चाहते हैं सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात पर आप कॉल करके पीडीएफ जरूर लेने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ ले लेते हैं तो आप निश्चिंत होकर पढ़िएगा दोस्तों। दो मंथ है जो आप इस पीडीएफ को पढ़कर आप मान लीजिए आपको अस्सी परसेंट आना है तो आपको नाइनटीन परसेंट आ सकता है दोस्तों पीडीएफ से ही पढ़कर दोस्तों, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, क्योंकि पीडीएफ से ही सभी क्वेश्चंस आने वाले हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है? तो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जा, जाने वाली यहाँ पे धातु बताना है, तो थोड़ा सा छोटा करेंगे। आइए इसके ऑप्शन को बड़ा करके देखते हैं। प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन से है? तो ये सोना होता है। सोना ऐसा एक तत्व होता है जिसका प्रकृति, ये तो मुक्त अवस्था में पाया जाता है, लेकिन इसका संक्षारण कभी कोई भी धातु से ये प्रतिक्रिया नहीं करता है और ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है और इसका संक्षारण भी नहीं होता है। और यहाँ पे पच्चीसवां नंबर प्रश्न आपके सामने है कि निम्न, निम्न में कौन क्षारीय भूमिज तत्व है? कार्बन, कैल्शियम, जिंक और लोहा। तो क्षारीय भूमिज तत्व क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा कैल्शियम, इसका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस का बी। और यहाँ पे कौन सा धातु साधारण तापक्रम पर द्रव्य द्रव होता है? तो जिंक, पारा, सोडियम और जल। तो साधारण धातु जो होता है कौन से धातु है जो कि साधारण तापक्रम पर द्रव होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पारा। अगर वहीं अधातु कहता तो ब्रोमीन के साथ राइट आंसर चला जाता है। और यहाँ पे प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि C H three sorry O H C H two C H two O H का I U P S C नाम क्या होता है? तो डबल एक और यहाँ पे दो, यानी कि वन कामा टू डाई और यानी कि पहले इथेन रहेगा, ethane one comma two diol, यानी कि इसका राइट आंसर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे है प्रतिरक्षी सॉल होते हैं, तो ब्लैक से नहीं, ब्लैक रोधी और ए और बी दोनों और डी है, इनमें से कौन है? तो प्रतिरक्षी जो सॉल होते हैं वह इसका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस का ए, यानी कि ब्लैक से नहीं होते हैं। जो ऑप्शन जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। मान लीजिए आपको पीडीएफ की जरूरत है तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा इसी नंबर पे सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात।
बीस सत्तर सात। इस पर आप कॉल करके पीडीएफ ले सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से। इसका इसे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये ये जो नंबर है व्हाट्सएप नंबर भी है, फ़ोन पे नंबर भी है दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर इस सेशन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। अभी इतना ही दोस्तों, जय हिंद।